नमस्कार, मेरा नाम है शिवांगी और आप देख रहे हैं सारा सच। आज इस वीडियो में जानेंगे jharkhand के सियासी गलियारे से आ रही cm Hemant Soren की istife की खबर, खेल सकते हैं नया राजनीतिक दाव। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज विधानसभा की सदस्यता से istifa दे सकते हैं। दरअसल गुरुवार शाम चार बजे cm Hemant Soren ने कैबिनेट की बैठक बुलाई है। ऐसे में ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले के मद्देनजर हेमंत सोरेन का नया राजनीतिक दाव सामने आ सकता है। वह गवर्नर से मिलकर दोबारा सरकार बनाने का दावा पेश कर सकते हैं। jharkhand में नए सिरे से सरकार बनाने की कवायद शुरू हो गई है। jharkhand में चल रहे सियासी संकट के बीच cm Hemant Soren ने आज गुरुवार को प्रोजेक्ट भवन सचिवालय में राज्य कैबिनेट की बैठक बुलाई है। बताया जा रहा है कि cm Hemant Soren इस बैठक में कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। वहीं इस बैठक के लिए प्रशासनिक तौर पर तमाम तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा चुका है। वहीं इससे पहले कांग्रेस, जेएमएम और आरजेडी के का 10 से 12 सदस्यों का प्रतिनिधि मंडल आज गवर्नर से मिल सकता है। माना यह भी जा रहा है कि सरकार अपने कई चुनावी वादों को इस कैबिनेट के माध्यम से अंतिम रूप देगी। इसकी भी संभावना है कि कैबिनेट की बैठक के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मंत्रियों के साथ रायपुर जा सकते हैं। कहा जा रहा है कि विशेष सत्र के माध्यम से सरकार विश्वास मत पेश कर सकती है। गुरुवार शाम तस्वीर साफ हो जाएगी। बता दें कि राज्य में बने सियासी संकट के हालात के बीच महागठबंधन की सरकार के बचाने के लिए मंगलवार को विशेष विमान से झामुमो के 19 और कांग्रेस के 12 विधायक रायपुर भेजे गए हैं। इसमें कांग्रेस के चारों मंत्री भी शामिल हैं। हालांकि चारों मंत्री वापस रांची लौट आए हैं। बुधवार को प्रदीप यादव रायपुर पहुंच गए हैं। इधर महागठबंधन के विधायकों को रायपुर भेजे जाने को लेकर विपक्ष बुधवार को भी सरकार पर हमलावर दिखा। हालांकि cm Hemant Soren के istife के सवाल पर राज्यसभा सांसद महुआ मांझी ने कहा कि क्यों istifa देंगे, हम लोग राज्यपाल से बात करने पहुंचे हैं, वहां जो भी बातें होगी वो प्रवक्ता के जरिए आप तक बात पहुंचाई जाएगी। बता दें कि चुनाव आयोग की ओर से मिली रिपोर्ट का खुलासा अभी तक राज्यपाल रमेश बैस ने नहीं की है। ऐसे में माना जा रहा है कि सत्ता पक्ष दबाव बनाने के लिए राजभवन पहुंचा है। आपको बताते हैं क्या है पूरा मामला। बता दें कि इक्यासी सदस्यीय विधानसभा में सत्तारूढ़ गठबंधन के उनचास विधायक हैं। लाभ के पद से मामले में विधानसभा से मुख्यमंत्री की अयोग्यता की मांग करने वाली भाजपा की एक याचिका के बाद चुनाव आयोग ने 25 अगस्त को राज्य के राज्यपाल रमेश बैस को अपना फैसला भेजा है। हालांकि चुनाव आयोग के फैसले को अभी तक आधिकारिक नहीं बताया गया है, लेकिन चर्चा है कि चुनाव आयोग ने हेमंत सोरेन को विधायक के रूप में अयोग्य घोषित करने की सिफारिश की है। भाजपा ने जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा नौ ए का उल्लंघन करने के लिए हेमंत सोरेन की अयोग्यता की मांग की है, जो सरकारी अनुबंधों के लिए अयोग्यता से संबंधित है। आज की वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए देखते रहें सारा सच।